Yeh Rishta Kya Kehlata है आज के एपिसोड में दिखाया जाएगा कि सीरत बोलती है, मावड़ी आप एठे इतनी रात को और अंदर भी न आए। के बाद तो उसकी दादी बोलती है, थारे फिक्र हो रही थी छोड़ी। सीरत बोलती है, हाँ तो सामने से आती ना मावड़ी, ऐसे चुपके से हमारे को चोरों की तरह बुलाने की क्या जरूरत थी। उसकी दादी बोलती है, तू ठीक तो है ना लाडो? सीरत बोलती है, हाँ मावड़ी मैं ठीक हूँ, डॉक्टर भी बोल कर गए हैं हमारा पैर का दर्द ना दो तीन दिन में ठीक हो जाएगा, तो टेंशन ना लो। उसकी दादी बोलती है, और तू तू कब ठीक हो जाएगी छोड़ी? सीरत बोलती है, मतलब? उसकी दादी बोलती है, बचपन से पाला है थारे को लाडो, सिर का एक बाल भी इधर से उधर हो जाए ना पता लग जावे है हमारे को, और तू कहवे है कि तू ठीक है, तकलीफ थारे पैर में कम और दिल में ज्यादा है, ये हमारे को पता है। सीरत बोलती है, ये आप क्या कह रहे हैं मावड़ी, ऐसा कुछ ना है, मेरा दिल और दिमाग सब बिल्कुल ठीक है। उसकी दादी बोलती है, तो फिर जवान क्यों अटक रही है थारी, हमारी नजरों से नजरें मिलाकर बात कर छोड़ी, ये कार्तिक को ना दिखे हमारे को थारे नजरें चुराना साफ दिख रहा है। सीरत बोलती है, ये आप क्या कह रहे हैं मावड़ी, हमारे को कुछ समझ में ना आ रही है। उसकी दादी बोलती है, ना आ रहा है तो सुन सीधा सीधा छोड़ी, कार्तिक से अचानक मिलना बंद क्यों कर दिया तन्ने, बात करना बंद कर दिया, आज उसको फोन करने के बजाय हमारे को फोन किया, इतनी चोट खा के भी ब्याह के मंडप में पहुंच गई थी तू, और आज पैर का चोट बहाना बना के वहां नहीं आई जहां कार्तिक थारा इंतजार कर रहा था। हमारे को बताएगी थारे दिमाग में के चल रहा है, वही है के थारी बीमारी की असली वजह कार्तिक है के। और सारी बातें कमिश्नर नाथ चौहान सुन रहा होता है। सीरत बोलती है, हमारे को नहीं पता आप के सोच रहे हो मावड़ी, हमारे को बस ये पता है कि इस वक्त हमारे लिए बस दो ही चीज़ इम्पोर्टेंट है, एक हमारा घर और दूसरी हमारी बॉक्सिंग। किसी तीसरी चीज़ में ध्यान ना लगाना हमारे को, अगर लगाया ना इन दोनों में से ना कोई एक चीज़ छूट जावेगी और वो हमारे से बर्दाश्त न होवेगा मावड़ी। और रही बात परेशानी की, वो तो मावड़ी नई नई गृहस्थी है, किसे न होवे है, इसमें आप कार्तिक को क्यों जोड़ रहे हैं। उसकी दादी बोलती है, थारा झूठ हमारे सामने ना चलने वाली है छोड़ी। सीरत बोलती है, कोई झूठ ना है मावड़ी, आप ना सठिया गए हो, अपने मन से कुछ भी कहानियां बना रहे हो, कुछ भी बोले जा रहे हो। कब से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन नहीं, आप तो हमारी बात सुनने को समझने को तैयार ही ना हो। उसकी दादी बोलती है, हाँ ना हूँ मैं तैयार, क्योंकि जो हमारी आंखों ने देखा है ना उसने अपनी जुबान से झूठा ना साबित कर सके हैं। तो ब्याह के बाद जो खुशी दिखनी चाहिए ना थारे चेहरे पर, वो एक दिन भी न दिखी हमारे को। सीरत बोलती है, आप अपना चश्मा ठीक करा लो देख मावड़ी, मैं बहुत खुश हूँ, आप खुद ही सोचो, जो मांगा था मैंने हमारे को वो सब मिल गया। रणवीर जैसा पति जिसने हमारी खातिर अपनी जान तक की परवाह न की, अरे बचपन से लेकर आज तक ख्याल हमारा, हमारी हर चीज का, हमारी खुशी का, हमारे दुख का हमेशा साथ दिया हमारा, हमारे को जीना सिखाया। तो फिर अगर मैं रणवीर के साथ खुश ना हूँ तो फिर किसके साथ रहूंगी मावड़ी? आप ना अपना केवल कटवा लो, ये नए नए सीरियल देखकर पता नहीं नए नए आइडिया आ जावे हैं आपको। और आ गई हमारे ससुराल आधी रात में, वो भी बिना किसी को बताए। अरे आपको पता है मावड़ी, वो लोग कितने परेशान हो रहे होंगे। उसके बाद सीरत अपने मोबाइल से कार्तिक को एसएमएस कर देती है कि मावड़ी यहीं पर है। सीरत बोलती है जाना बहुत देर हो गई है, सोना भी है। उसकी दादी बोलती है देर तो तन्ने कर दी है सीरत, मन ने कोशिश भी की थी थारे को समझाने की, पर थारे को समझ में न आया। याद है ना थारे को अपना और कार्तिक का सगाई का दिन, इतना खुश थारे को कभी ना देखा मैंने, और शायद हमारी ही नज़र लग गया थारे खुशी में जो रणवीर आ गया। सही कहा था तन्ने, छोरी पहला प्यार आसानी से न भूलता, कच्ची मोहब्बत सच्ची भी हो ये जरूरी ना है छोरी। रणवीर से ब्याह करने का फैसला तन्ने उसके प्यार में न लिया, एहसान के बोझ पे ले लिया। जब पता चला थारे को उसने थारे लिए गोली खाई, कंठ चढ़ा लिया तन्ने अपने मन में, और उसी ने उतारने के खातिर ब्याह कर लिया तन्ने। उससे हमदर्दी और प्यार में फर्क ना समझ पाई तुम, इन दोनों में बहुत सारी बातें होती है। उसके बाद उसकी दादी घर चली जाती है। तो कार्तिक बोलता है कुछ बताया क्या प्रॉब्लम है उसे? सीरत की दादी बोलती है कुछ खास न छोड़ा, वही जो हर छोरी में नया नया ससुराल जाके हुए है। उसके बाद अब यहाँ पर कमिश्नर नाथ चौहान जी चलने वाले हैं एक चाल, अब उस सच को रणवीर के सामने लाएगा और कमिश्नर नाथ चौहान कार्तिक के पूरे फैमिली को अपने घर पर खाना खाने के दावे में बुलाया है। तो आज के एपिसोड में यही सब कुछ इंटरेस्टिंग सीन्स दिखाए जाएंगे। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।